नमस्कार, कल जम्मू Kashmir की राजनीति में कई सारे घटनाक्रम हुए। इनमें से एक बड़ा जो घटनाक्रम था वो था कि Congress party के समर्थन से नेशनल कॉन्फ्रेंस और PDP मिलकर सरकार बनाने की कोशिश कर रहे थे, जिसका एक पत्र या संदेश कहिए mehbooba mufti ने राज्यपाल को भेजा था। लेकिन इस पूरे जो षड्यंत्रकारी सरकार बनने जा रही थी या जो कहिए कि साजिश के तहत से सरकार बनने जा रही थी, इसकी पूरी जो उनकी षड्यंत्र था इस पर पानी फेरा जम्मू Kashmir के राज्यपाल Satya Pal Malik ने। Satya Pal Malik जी ने अपने अधिकार का प्रयोग करते हुए संविधान के अनुच्छेद तिरपन सब क्लॉज वन क्लॉज टू को लेकर राज्य की विधानसभा भंग कर दी और इन लोगों के मंसूबों पर पानी फेर दिया। दरअसल ये वजह क्या थी कि जो PDP, Congress और नेशनल कॉन्फ्रेंस तीनों की तीनों पार्टियां पिछले छः महीने से राज्यपाल से या बाहर जाकर ये कह रही थी कि विधानसभा भंग की जाए, लेकिन उसके बाद एकदम से उन्होंने प्लान बनाया कि नहीं, भंग नहीं करते हैं, हम सरकार बनाएंगे। इसके पीछे अगर देखना हो तो जून में Congress party के बड़े नेता सैफुद्दीन सोज ने एक बयान दिया था मुशर्रफ के बयान के बाद कि Kashmir को आज़ादी चाहिए, पीओके और जो जम्मू एंड Kashmir है इसको मिलाकर एक अलग सूबे की उन्होंने एक रूपरेखा तैयार करने की बात कही। ये जो सैफुद्दीन सोज हैं ये केंद्र में भी मंत्री रह चुके हैं, Congress के बड़े नेता हैं। उसी तरीके से गुलाम नबी आज़ाद जैसे लोग भी इसी तरीके की बातें करते रहे हैं। दूसरी तरफ PDP और नेशनल कॉन्फ्रेंस जो है वो उनका अलगवादी जो रवैया है, उनकी जो भूमिका है जम्मू Kashmir की समस्या को खड़ा करने में और जम्मू Kashmir के हालात को बिगाड़ने में, वो किसी से छुपा हुआ नहीं है। यही वजह थी कि Satya Pal Malik को आनन फानन में फैसला लेना पड़ा विधानसभा को भंग करने का, नहीं तो ये तीनों के तीनों मिलकर जो 35 ए एक विशेष दर्जा देता है जम्मू Kashmir को, जैसा मुफ्ती mehbooba mufti ने भी कहा कि हम तीनों ही पार्टियां 35 ए को बरकरार रखने के लिए एक साथ आए हैं। तो जिस तरीके से ये बयान आया है और इससे किसी Congress party के लीडर ने इनकार भी नहीं किया, उसे स्पष्ट होता है कि Congress किसी भी हालत में जम्मू Kashmir के हालात को सुधरने नहीं देना चाहती। ये Congress हो, नेशनल कॉन्फ्रेंस हो या PDP हो, ये जम्मू Kashmir को फिर दोबारा से नब्बे के दशक के उसी आतंकवाद के गिरफ्त में झोंक देना चाहते हैं। आज जो वहाँ पर सेना की कोशिशों से, सेना के तमाम बलिदानों की वजह से आज जो स्थिति वह सुधरने सी लगी है, ये अगर सरकार बन जाती तो निश्चित तौर पर वहाँ पाकिस्तान समर्थित आतंकवादियों का बोलबाला हो जाता और फिर ये लोग सेना के खिलाफ, जैसा अभी पिछले दिनों देखने को मिला था, तमाम तरीके के केसेस करते, सेना के ऊपर आरोप लगाते और वहाँ अराजकता बढ़ाने में कामयाब हो जाते। उसके साथ साथ जिस तरीके से PDP और नेशनल कॉन्फ्रेंस वहाँ पर रोहिंग्या को बसाने के पक्ष में रही है और कुछ उन्होंने बसाए भी थे, अगर ये सरकार बन जाती तो वहाँ बर्मा से आए हुए रोहिंग्या शरणार्थियों को बड़ी तादाद में बसा दिया जाता, उनके वोटर कार्ड भी बनते, उनके आधार कार्ड भी बनते और एक तरीके से जो बैलेंस की स्थिति वहाँ पे जम्मू में कम से कम है या लद्दाख में है, उसको बिगाड़ने की कोशिश की जाती है। अभी वजह क्या है कि जम्मू रीजन में पूरा का पूरा वहाँ पर BJP जीती थी, वहाँ 25 सीटें BJP ने जीती थी, जबकि 28 सीटें PDP ने घाटी के एरिया में जीती थी। तो ये तीनों पार्टियाँ ये चाहती हैं, क्योंकि Congress का वजूद खत्म करके ही वहाँ BJP पनपी है, तो जम्मू में पहले Congress जीता करती थी, उस सारे संतुलन को बिगाड़ने के लिए ये रोहिंग्या को बसाने की इनकी चाल थी, रोहिंग्या और बांग्लादेशी शरणार्थियों को। तो इसको जब भनक राज्यपाल को लगी तो दूसरी तरफ ये था कि Sajad Lone, जो पीपल्स कॉन्फ्रेंस करके party है जम्मू Kashmir की, अब्दुल गनी लोन के जो बेटे हैं, वो भी दावा कर रहे थे BJP के 25 विधायकों के समर्थन और 18 अन्य के समर्थन से कि हमारे पास भी बहुमत है। तो दूसरी तरफ PDP की mehbooba mufti आरोप लगा रही थी कि सब खरीद फरोख्त चल रही है। इसी बात को आधार मानते हुए राज्यपाल ने त्वरित कार्रवाई की और वहां की विधानसभा को भंग कर दिया, जिससे कि अभी कम से कम अभी जो हालात रहेंगे जब राष्ट्रपति शासन के दौरान और उसके बाद जब चुनाव होंगे 2019 के चुनावों के साथ, तब तक हम उम्मीद करते हैं कि जम्मू एंड Kashmir में यथा स्थिति रहेगी। नहीं तो हालात ऐसे हो जाते हैं कि जैसा नवासी के दशक में, नवासी और नब्बे में हुआ था, लाउड स्पीकर से बोला गया था कि हिंदू पंडित यहाँ से अपना सामान समेट लें और अपने संपत्ति और अपने बीवी और बेटियाँ यहाँ छोड़ जाएं। और उसके बाद जो कत्ले आम हुआ, उसके परिणाम स्वरूप लाखों शरणार्थी के रूप में आज भी कश्मीरी पंडित दिल्ली जैसे जगहों पर रह रहे हैं। वही हालात दोबारा से बनाने के लिए ये तीनों की तीनों पार्टियां जो Kashmir को भारत से अलग करने के लिए शुरू से लगी हुई हैं। Congress ही वो party है जिसकी वजह से आज जम्मू Kashmir की समस्या इतना विकराल रूप ले चुकी है।
Congress के ही जवाहरलाल नेहरू की वजह से Kashmir को विशेष दर्जा दिया गया, धारा 370 भारत के संविधान में जोड़ी गई, Kashmir को अलग संविधान दिया गया, अलग से वहाँ पर झंडा दिया गया और एक ऐसे व्यक्ति को जो अलगाववाद का नेता हुआ करता था, sheikh abdullah को वहाँ सदर रियासत का पदवी दे दी गई। उसको वहाँ पर एक तरीके से सदर घोषित कर दिया गया। जबकि वहाँ के जो राजा थे, राजा हरि सिंह, वो पूरी तरह विलय चाहते थे। उन्होंने किसी भी विशेष दर्जे की बात उस विलय पत्र की जो उन्होंने दिया था भारत सरकार को, उसमें कहीं कोई बात नहीं थी। लेकिन नेहरू की एक गलती की वजह से देश को भुगतना पड़ा। और उसके बाद जब उनकी बेटी प्रधानमंत्री बनी तो इंदिरा की भी पॉलिसी यही रही, नहीं तो कोई वजह नहीं थी कि जब जनरल जगजीत सिंह के सामने पाकिस्तान के तिरानवे हजार सैनिकों ने आत्मसमर्पण किया था, तो अगर इंदिरा चाहती तो पाकिस्तान के साथ ये बात कर सकती थी, ये डील कर सकती थी कि हम तुम्हारे सैनिकों को वापस तब देंगे जब तुम पाकिस्तान ऑक्यूपाइड Kashmir से कब्जा छोड़ दोगे। लेकिन इंदिरा ने ऐसी कोई समझौता या बात पाकिस्तान के सामने नहीं रखी थी। उसके बाद राजीव Gandhi के समय में या Congress के अन्य नेताओं के समय में भी ऐसी स्थिति देखने को मिली कि Kashmir में इतने बड़े पैमाने पर अराजकता मची, आतंकवादियों का वहाँ पर आतंक फैला और कश्मीरी पंडितों को मार काट कर भगा दिया गया, लेकिन Congress चुप बैठी रही। तो ये सारी वजह है कि इन तीनों ने जो गठबंधन किया उसको रोकने के लिए राज्यपाल ने अंतिम तौर पर ये अपना फैसला लिया और Kashmir की जनता को एक तरीके से उस तिकड़ी के आतंक से बचा लिया, क्योंकि अगर इनकी सरकार बन जाती तो ये देश के लिए भी बड़ा नुकसानदायक होता, क्योंकि पाकिस्तान से आने वाले जितने भी आतंकवादी हैं वो Kashmir के रास्ते ही आते और वहाँ सेना को किसी न किसी बहाने से सेना के ऊपर इल्ज़ाम और लगाए जाते, उनके ऊपर बलात्कार के आरोप लगते, उनके ऊपर हत्याओं के आरोप लगते। और जैसा पिछले दिनों हुआ था कि जो पत्थरबाजों के ऊपर कार्रवाई करने के आरोप में वहाँ कई सारे ऑफिसर्स के ऊपर हत्या के 302 के मुकदमे दर्ज किए गए। तो ऐसी स्थिति को रोकने के लिए भारत की, भारत सरकार के नुमाइंदे और Kashmir, जम्मू Kashmir के राज्यपाल Satya Pal Malik ने एक अच्छा फैसला लिया, जिसकी आज ये तीनों पार्टियाँ बड़ी बुराई कर रही हैं। उमर अब्दुल्ला ने इसे लोकतंत्र की हत्या का नाम दिया। दूसरी तरफ़ Congress कह रही है कि ऐसा क्यों किया गया, महबूबा कह रही है कि भाई हमारे को सरकार बनाने दे, दी जानी चाहिए थी। तो ये सरकार बनाने की बात जब करते हैं तो उससे पहले इन्हें अपनी बातें याद रखनी चाहिए कि पिछले छः महीने में ये कितनी बार कितनी बार राज्यपाल से विधानसभा को भंग करने की बात कर चुके थे।
लेकिन वहाँ विधानसभा इसलिए भंग नहीं की गई कि शायद कोई रास्ता निकल आए। लेकिन जब रास्ता ऐसा निकला कि जो पार्टियाँ तीनों ही एक दूसरे के विरोध में लड़ी थी, वो एक होकर और गलत मंशा से, गलत मंशा जो सबसे बड़ा जो जिस तरीके से मुफ्ती, mehbooba mufti ने कहा कि पैंतीस ए के मुद्दे पर, यानी कि Kashmir को विशेष दर्जा भारत से अलग करने का, भारत के नागरिकों से विशेष दर्जा देने के जो बात है, वहाँ पर भारत का अंग न मानने की जो बात है, उस एक मुद्दे पर तीनों पार्टियाँ एक थीं, जिसके लिए ये सरकार बनाने के लिए अपने सारे विरोध को, सारे आपसी मतभेदों को बुलाकर साथ आ रहे थे। इसको रोकने का काम अगर किसी ने अच्छा किया है तो वो किया है जम्मू Kashmir के राज्यपाल ने, इसलिए हम उन्हें बधाई देंगे। अन्यथा अगर ऐसा हो जाता तो बड़ा मुश्किल हो जाता, उस सबको बनी हुई सरकार को फिर रोकना मुश्किल होता है, उसको भंग करने पर ज़्यादा दिक्कतें आती हैं। अगर उसको पहले ही रोक दिया जाए, सांप को फन उठाने से पहले रोककर जम्मू Kashmir के राज्यपाल ने भारत के हित में, देश की जनता के हित में एक अच्छा काम किया है, जिसकी हम उन्हें बधाई देते हैं। धन्यवाद।